हेलो फ्रेंड्स, तो चलो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ही ब्यूटीफुल सा back Neck design बताने वाली हूँ, जो कि सिंपल भी आप घर पे भी पहन सकते हो और पार्टी में भी इसे पहन सकते हो। तो चलो इसको हम यहाँ पर सबसे पहले इसकी विड्थ ले लेते हैं चार इंच। हमने फ्रंट पार्ट की भी इसकी गले की विड्थ रखी थी चार इंच। और इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले हम दो इंच की लाइन खींचेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमको पहले दो इंच का गला बनाना होगा, कट करना होगा। तो ये हमने दो इंच की लाइन खींची और यहाँ पर हल्का सा वोट नेक का शेप देना है, ये हमने यहाँ पर दे दिया। अब इसके बाद इसकी लेंथ लेके आएंगे, तो जितनी टोटल हमको गला चाहिए तैयार उसमें से हाफ इंच प्लस कर लेना है। जैसे मुझे साढ़े दस इंच चाहिए, हाफ इंच हमने यहाँ पर प्लस किया तो ग्यारह इंच पर निशान लगाया। अब इधर साइड हम ज़्यादा विड्थ नहीं रखेंगे, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम साढ़े तीन इंच ले रहे हैं। ये हमने यहाँ पर साढ़े तीन इंच लिया, चार इंच अगर ले लेंगे तो थोड़ा ज़्यादा डीप हो जाएगा, तो अगर आप डीप पहनना चाहते हो तो कर सकते हो, ठीक है। हमने तीन इंच लिया और फिर इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे इस तरीके से। ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर ऊपर की साइड कम से कम हाफ इंच छोड़ते हुए, मतलब हाफ इंच से थोड़ा ज़्यादा भी छोड़ सकते हो, लेकिन हाफ इंच से कम नहीं छोड़ना है। इस तरह से ये छोड़ा और यहाँ पर नीचे से साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया और फिर इसके बाद यहाँ पर हम इस तरह से एक लाइन खींच देंगे। तो ये हमने यहाँ पर एक लाइन खींच लेनी है, ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब चलो हम क्या करेंगे, इसको पूरा ओपन कर लेंगे और इधर साइड भी गले को छाप लेंगे, ऊपर वाले गले को केवल। तो इधर हमने ये छाप लिया, ठीक है। अब छापने के बाद यहाँ पर जो नीचे वाला शेप है इसको हम पेपर पेस्टिंग से बनाएंगे, इसको हम डायरेक्ट नहीं फोल्ड करेंगे। तो हमने ले लिया है पेपर पेस्टिंग बिल्कुल पतला वाला, ठीक है। तो अब हमको इसको लेने के बाद यहाँ पर हमने जो गला बनाया इसको हमने ले लिया। तो हमने जो पेपर पेस्टिंग लिया हुआ है इसको हमने डबल फोल्ड करके रखा हुआ है और अपना ये गला ले लेना है। गला लेने के बाद यहाँ पर अपना बैक पार्ट लिया। बैक पार्ट लेने के बाद बिल्कुल सेंटर से इसको मिलाते हुए पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से रखेंगे गले के ऊपर, मतलब वो पेपर पेस्टिंग को अपने गले गले जो हमारा गला हमने ड्रॉ किया है उसको बिल्कुल इस तरह से रखेंगे, जिससे कि हमको बार बार मेज़रमेंट नहीं लेना पड़ेगा और ये हमारे पेपर पेस्टिंग में छप जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा सा डार्क करेंगे, अस्तर हमारा इतना हल्का होता है कि दूसरी साइड हमारा जो निशान होता है आसानी से चला जाता है। तो हम इस तरीके से यहाँ पर उसे डार्क कर लेंगे, तो हमें बार बार मेज़रमेंट उससे नहीं लेना पड़ेगा इंची टेप से। तो चलो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर निशान लगा दिया और इसको इस तरीके से यहाँ पर डब डब कर देना है, जिससे कि जो चौक का निशान है वो हमारे पेपर पेस्टिंग में छप जाएगा। तो ये हमने यहाँ पर निशान डाल दिया है। अब इसको पूरा हटा देंगे, जो हमारा फैब्रिक है, बैक पार्ट है, तो इसको हम थोड़ा सा साइड में रख देते हैं। और जो हमने यहाँ पर निशान डाला है, हल्का हल्का सा निशान आ गया है। वाइट की वजह से ज़्यादा दिख नहीं रहा है वीडियो पे, लेकिन इसका निशान बहुत अच्छे से दिख रहा था। आपको इसके ऊपर से निशान डाल देना है।
और बस इस तरीके से ये हमने यहाँ पर सेम तरीके से पैटर्न ड्रॉ कर लिया है जो हमें पैटर्न चाहिए हमने पेपर पेस्टिंग में। अब हम बैक पार्ट को साइड में रखते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने निशान ड्रॉ किया है उससे हर जगह से half half inch extra paper pasting की कटिंग कर लेंगे। तो ये हम हाफ इंच एक्स्ट्रा क्यों ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए ले लिया। अब लेने के बाद इसको वैसे ही फोल्ड करके रखेंगे, जैसे ये हमने यहाँ पर पैटर्न ड्रॉ किया हुआ है तो वैसे ही हम फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर जैसे हमने पैटर्न ड्रॉ किया हुआ है उसकी वैसे ही कटिंग कर देंगे। तो चलो ये हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर लिया। तो ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। ये हो गया हमारा पैटर्न, बिल्कुल कटिंग हमारा बैक पार्ट की निकल आई है। तो ये हमारे बैक पार्ट की कटिंग निकल आई है पेपर पेस्टिंग की। अभी हम यहाँ पर मेन फैब्रिक के ऊपर अपना अस्तर का फैब्रिक रखेंगे, मेन फैब्रिक के सीधे साइड में, और यहाँ पर ऊपर की साइड गले का निशान पर सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया और अंदर से इसकी कटिंग कर लेंगे, कहीं कहीं पे कट्स लगा देंगे। नीचे की साइड भी यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और नीचे से कट्स लगा देंगे जो एक्स्ट्रा है। इस तरीके से छोटे छोटे कट कट्स लगाया। अब इसको हम पूरा इस तरह से पूरा ओपन कर लेंगे। तो अब हम इसको इस तरह से जब ओपन करेंगे तो ये हमारा सीधा साइड मतलब उल्टे साइड में हमारा आ जाएगा अब अस्तर वाला फैब्रिक और हमारा मेन फैब्रिक के सीधे साइड में सीधा रहेगा। तो अब हमने इसको पलटने के बाद यहाँ पर नीचे से अच्छी फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देनी है और गले के पास में गले वाली सिलाई अच्छी फिनिशिंग से लगा देनी है। तो चलो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद इसको हम पलट करके ले लेंगे, मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर मेन फैब्रिक अस्तर फैब्रिक को साइड साइड से बड़ी बखिया से सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया और जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। तो चलो इसे हम कट कर लेते हैं। ये हमने यहाँ पर अपना पैटर्न पूरा बना लिया बैक पार्ट का। अब चलो यहाँ पर हमने क्या करना है, इसका हमें सेंटर निकालना है। तो इस तरीके से इसको हम फोल्ड कर लेंगे तो हम इसको सीधे साइड से सेंटर निकालेंगे, मतलब मेन फैब्रिक के सीधे साइड में, अस्तर की साइड से नहीं। तो इसको हमने सीधे साइड से ऐसे फोल्ड करा है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर बिल्कुल सेंटर पर तह बना देनी है और तह बनाने के बाद इसको हम पूरा ओपन करेंगे और वही जो हमारी तह बनी है उसी के ऊपर से लाइन खींच देंगे। तो इस तरह से ये हमारा इसका सेंटर निकल आएगा, क्योंकि हमें अभी बीच में अपना गला बनाना है तो वो गला हमारा बिल्कुल सेंटर पे ही आना चाहिए। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब चलो जो हमने पेपर पेस्टिंग का अपना पैटर्न तैयार करा था उसको ले लेंगे।
और तो उसे तैयार करना है पहले तो। यहाँ पर हमने लिया पेपर पेस्टिंग, तो जो चिकना वाला भाग है उसको हम कपड़े की साइड को रखेंगे और कपड़ा हम इतना लेंगे कि हर जगह से हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा हमें मिल जाए, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर ले लिया है और लेने के बाद अब इसमें हमने प्रेस कर लिया है। तो ये हमारा जो पेपर पेस्टिंग है हमारे कपड़े में चिपक चुका है। अब चिपकने के बाद यहाँ पर हमारा जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए अपने पेपर पेस्टिंग से cutting कर लेंगे। तो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा क्यों लिया है, क्योंकि इसको हम इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो बस हाफ इंच ही लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। इस तरीके से यहाँ पर पूरे में सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया, देख सकते हो ये हो गया हमारा गला। अब इसके बाद इसको हम इस तरीके से एक बार फिर से फोल्ड करेंगे, मतलब कि इसका भी सेंटर हम निकालेंगे। तो इस तरीके से फोल्ड करा। फोल्ड करने के बाद अब हम चौक से इस तरीके से इसका सेंटर पर लाइन खींच लेंगे। ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। अब यहाँ पर हम अपने बैक पार्ट के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और इतना दूरी पे रखेंगे ऊपर से कि हमारा ये जो पेपर पेस्टिंग पलट के जाएगा ऊपर की साइड से दिखे नहीं, अच्छे से अंदर की साइड ही पलट पलट के रहे। यह हमने यहाँ पर इस तरीके से साइड साइड से सिलाई लगा लिया है पिन से सिक्योर करने के बाद। अब यहाँ पर इसको ऐसे ही फोल्ड करके बिल्कुल बराबर से रखेंगे और फिर यहाँ पर इसकी cutting कर लेंगे हर जगह से थोड़ा सा हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए, मतलब सिलाई नहीं कटे इस वजह से। अब हम क्या करेंगे, जो हमने cutting तो कर ली है, अब यहाँ पर हम छोटे-छोटे से कट्स लगा लेंगे। इस तरीके से कोने पे कट्स अच्छे से लगाएंगे जिससे कि ये हमारा पलट जाए अच्छे से फिनिशिंग के साथ में। तो ये हमने यहाँ पर इसे पलट लिया। अब इसको हम अंदर की साइड को ऐसे कर देंगे। तो हमने सीधे साइड में रखा था अपना गले का पैटर्न और ये हमारा उल्टे साइड में जा रहा है, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखना है आपको। अब ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है बड़ी बखिया से। अगर आप चाहो तो साइड में भी फिनिशिंग वाली सिलाई दे सकते हो, लेकिन मुझे वो सिलाई अच्छी कम लगती तो मैंने सिर्फ यहाँ पर साइड से सिलाई लगाई है, तुरपाई कर लूँगी। तो ये हमारा गला बन के रेडी हो चुका है। I hope आपको समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई है, समझ आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।